Hello friends, welcome to our channel. Friends, बात करेंगे इस वीडियो में डीएलएड प्रशिक्षुओं से रिलेटेड और बात की जाएगी आपकी परीक्षाओं से रिलेटेड। जी हाँ फ्रेंड्स, बिल्कुल ऑफिशियल जानकारी जो कि परीक्षा नियामक प्राधिकारी यानी कि पी एन पी सचिव जी द्वारा रिलेटेड है, है ना, और आपके परीक्षाओं से रिलेटेड है। तो बिल्कुल आप सभी अपनी तैयारी अच्छे से करिए। अब आपके पास टाइम बहुत कम है, लेकिन उससे पहले आप सभी के कुछ कमेंट्स ले लिए जाते हैं क्योंकि आप सभी के लगभग सभी के मन में ये सवाल चल रहे हैं। सबसे पहले कमेंट है नीलम जी का कि मैम उन्नीस बैच थर्ड सेमेस्टर जिन भी प्रशिक्षुओं का इस बारे बैक लगा है तो क्या उनकी भी परीक्षाएं प्रत्यावेदन वाले के साथ मतलब जो है हो सकता है कि नहीं हो सकता। अब इनका सवाल इसलिए है क्योंकि प्रत्यावेदन वाले छात्रों को मौका दिया गया है, प्रत्यावेदन से रिलेटेड है, जिनका तीन बार बैक एक ही सब्जेक्ट में लग लग गया है उनको एक अतिरिक्त मौका दिया जाना है। और कोर्ट ने कहा था कि इनकी परीक्षाएं दो मंथ के अंदर करा ली जाएं। हालांकि परीक्षा नियामक प्राधिकारी द्वारा नहीं कराया गया क्योंकि फर्स्ट एंड थर्ड सेमेस्टर की परीक्षाएं हो रही थी और उसके बाद से अब सेकेंड एंड फोर्थ सेमेस्टर की परीक्षा होनी है। तो कहीं ना कहीं ये आशंका जताई जा रही है कि जब फोर्थ एंड सेकेंड सेमेस्टर की परीक्षा होनी है तो उन्हीं के साथ प्रत्यावेदन वाले प्रशिक्षुओं की परीक्षा कंडक्ट करा ली जाएगी, क्योंकि परीक्षा नियामक प्राधिकारी का ये बार बार कहना होता है कि हम बैक प्रशिक्षुओं की अलग से कभी भी परीक्षा कंडक्ट नहीं कराएंगे। पहले कोरोना था इस वजह से करा दिए, लेकिन अब नहीं कराएंगे, अब फ्रेश प्रशिक्षुओं के साथ ही आपकी परीक्षा होगी, है ना। तो देखिए बहुत ही कम चांस लग रहा है कि फर्स्ट एंड थर्ड सेमेस्टर के जो बैक प्रशिक्षु हैं वो भी इनके साथ आएंगे, नहीं, क्योंकि अभी इनका जो नेक्स्ट टारगेट है वो फोर्थ एंड सेकेंड सेमेस्टर है और साथ ही साथ जो भी प्रत्यावेदन वाले छात्र हैं उनकी भी परीक्षा कंडक्ट कराएंगे, है ना। अभी फर्स्ट एंड थर्ड सेमेस्टर का स्क्रूटनी फॉर्म की प्रक्रियाएं चल रही है जो कि सत्ताईस अक्टूबर तक फॉर्म फिलअप किया जा रहा है। अगर आपने अभी तक नहीं फॉर्म अप्लाई किया है तो आप अपने कॉलेज से संपर्क करिए, है ना, आपका जो है स्क्रूटनी फॉर्म फिलअप कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये आपका सवाल है जो कि कहीं ना कहीं परीक्षा नियामक प्राधिकारी पे डिपेंड करता है और कहीं ना कहीं इनका नेक्स्ट सेमेस्टर जो है वो प्रत्यावेदन वाले छात्र हैं, साथ ही साथ सेकेंड एंड फोर्थ सेमेस्टर के back plus back plus fresh प्रशिक्षु हैं। आप दोनों की परीक्षाएं साथ होंगी, साथ ही साथ प्रत्यावेदन वाले छात्रों की भी परीक्षा साथ ही होनी चाहिए क्योंकि उनकी परीक्षा पहले प्राथमिकता रखनी चाहिए आ, क्योंकि कोर्ट का आदेश है, ठीक है। अब सेकेंड कमेंट्स आ रहा है कि मैम मेरा सीटेट फर्स्ट पेपर पास हो गई हूँ तो क्या मैं यूपी सुपर टेट का फॉर्म भर सकूँ। मतलब इनका ये दिव्या जी का कमेंट है कि मैं सीटेट का फर्स्ट पेपर पास हूँ तो क्या मैं यूपी सुपर टेट भर सकती हूँ। तो आपको बता दिया जाए यूपी में जो भी भर्तियाँ आती हैं फ्रेंड्स तो यूपी टेट भी पास होना ज़रूरी है। सीटेट आप अदर स्टेट के लिए बिल्कुल एलिजिबल होती हैं, लेकिन यूपी में अगर आप फॉर्म फिलअप करना चाहती हैं तो यूपी टेट भी होना इम्पोर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद से मेन कमेंट ये आ रहा है कि मैम प्रत्यावेदन वालों की भी परीक्षा होगी क्या, कुछ अपडेट दीजिए, क्योंकि प्रत्यावेदन वाले प्रशिक्षुओं की बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं। साथ ही साथ जिन भी प्रशिक्षुओं ने अभी तक प्रत्यावेदन नहीं दिया है तो सबसे पहले आप अपना प्रत्यावेदन एस सी ई आर टी पर दे दीजिए। एक एप्लीकेशन लिखना होता है जिसमें आपको एक अतिरिक्त मौका के लिए जो है पूरा ब्यौरा लिखना होता है, ठीक है। तो आप एप्लीकेशन दे दीजिए। अब बात करते हैं हम यहाँ आपका सेकेंड एंड फोर्थ सेमेस्टर की परीक्षा की, जो भी बैक प्लस प्रत्यावेदन प्लस फ्रेश प्रशिक्षु आप सभी के लिए वीडियो इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपकी परीक्षाएं दिसंबर में प्रस्तावित है और ये भी कहा जा रहा है कि दिसंबर स्टार्टिंग से ही आपकी परीक्षाएं होंगी, है ना। तो एक पूरा सटीक डेट तो नहीं, लेकिन हाँ आपकी परीक्षाएं होंगी और दिसंबर माह में ही होंगी और इसी साल होंगी। और एक डेट भी निकल के आ रहा है तीन दिसंबर, बाकी डेट थोड़ा इधर उधर हो सकता है, लेकिन परीक्षाएं आपकी होनी है। और नवंबर मिड में जो है आपके परीक्षा फॉर्म भी अप्लाई किए जाएंगे और इसको लेकर जल्द ही परीक्षा नियामक प्राधिकारी द्वारा अपडेट दिया जाना है। तो बस आप सभी अपनी तैयारी करते रहें। और जैसे कि मैंने कहा भी है कि इंग्लिश और मैथ की सेकेंड एंड फोर्थ सेमेस्टर की क्लासेस आप सभी को प्रोवाइड की जाएगी, तो बिल्कुल की जाएगी, जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं, क्योंकि पहले आप सभी को पूरा थ्योरी पढ़ा दिया गया है, पूरा सब कुछ प्लेलिस्ट में है, आप जाकर देख सकते हैं। लेकिन परीक्षा के अकॉर्डिंग क्या आप सभी के लिए इम्पोर्टेंट है, अब आप सभी को वो पढ़ाया जाना है, क्योंकि अब आप सभी के पास बहुत ही कम टाइम है। प्लस सीरीज कोई भी आप एक लीजिए, अच्छे से आप आ, अपना जो है रीड करिए, कोई भी दिक्कत नहीं होने वाला है, आप आराम से डीएलएड की परीक्षा को पास कर जाएंगे। अब दिक्कत बहुत सारे प्रशिक्षकों को ये हो जाती है कि एक ही दिन में तीन तीन परीक्षाएं होती हैं, तो कहीं ना कहीं फ्रेंड्स ये स्टार्टिंग से ही यही है। और ये मतलब आपको पता ही है कि ये एक से पाँचवीं तक की है और जो सवाल देंगे वो ग्यारहवीं बारहवीं तक, और उनका ये कहना है कि आपने पढ़ा नहीं, तो मतलब आपने पढ़ा नहीं है क्या, हम आउट ऑफ सिलेबस देंगे एक दो क्वेश्चन और आपको करना ही होगा। तो कहीं ना कहीं आपको उस लेवल की भी थोड़ी सी स्टडी करनी होगी जो कि आप सभी को कराया जाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, आप सभी अपनी तैयारी अच्छे से करिए और आपकी परीक्षा जल्द ही हो जाएगी, उम्मीद यही है। और जल्दी इससे रिलेटेड पी एन पी द्वारा एक नोटिस भी जारी करके आप सभी को सूचित किया जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स अभी के लिए इतना ही। कोई भी अभी भी डाउट है आप सभी के मन में तो नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके बताइएगा, ठीक है। मिलते हैं जल्दी नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखिए। वीडियो अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक करके जाइएगा, जो भी आपके दोस्त फ्रेंड्स हैं उनको ज़रूर शेयर करिएगा, आपके एक शेयर से उन्हें बहुत ही हेल्प हो सकता है। Thanks for watching, take care.